Hey guys welcome back to my channel Kshipra and family vlogs. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब एकदम अच्छे से होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको idli बनाना बता रही हूँ। तो ये मैंने चावल लिया और चावल को ओवरनाइट भिगा के रख दिया है। और मेज़रमेंट है इसका तीन कटोरी चावल और एक कटोरी उड़ीद की दाल। और ये उड़ीद की दाल जो है इसमें मैंने हरी मिर्ची भी डाली है और हरा धनिया भी इसमें मैं डालूँगी। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको मन हो तो डालिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसको। सिंपल आप idli बना सकते हैं दाल और चावल का। तो ये बेटर जो है मेरा ये चावल मैंने पीस लिया है, एकदम पतला पीसना है और उसमें मैंने उड़ीद का दाल भी पीस के, हरी मिर्च और धनिया भी उड़ीद की दाल में ही पीसा है, उसको पीस के हम इसमें मिला रहे हैं अभी। और एकदम फाइन इसको उड़ीद की दाल को एकदम फाइन ब्लेंड करना है और चावल को भी एकदम फाइन ब्लेंड करना है, बट अलग-अलग, दोनों को एक साथ हम कभी भी नहीं पीसेंगे और एकदम हल्के हाथों इसको हम चलाते हुए मिक्स करेंगे, जिससे दाल और चावल एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। और मेरे इतने idli और डोसा के लिए मैंने तीन कटोरी चावल लिया है और एक कटोरी उड़ीद की दाल। यही परफेक्ट मेजरमेंट रहता है। जैसे हम छः कटोरी चावल लेंगे तो उसमें दो कटोरी उड़ीद दाल ऐसे पड़ता है। आप अपने फैमिली के हिसाब से आप उसको कर सकते हैं, बढ़ा या घटा सकते हैं, लेकिन मेज़रमेंट सेम रहेगा कि तीन पर एक। इसको अच्छे से मिलाते हुए दाल चावल को जब तक अच्छे से न मिल जाए तब तक उसको मिलाते हो। आपको ऐसे लग रहा होगा कि ग्रीन कलर क्यों है idli का, वैसे idli का कलर हमेशा वाइट होता है, तो मैंने इसमें धनिया और मिर्चा भी पीसा हुआ है, इसलिए इसका कलर जो बेटर है उसका कलर हमें ग्रीन दिख रहा है। इसको अच्छे से हमने मिला लिया है और इसको ओवरनाइट तक हम इसको भिगा के रख देंगे। मॉर्निंग हो गई है और अब देखिए मेरा बेटर फूल के कितना ज़्यादा हो गया है, इसकी क्वांटिटी दुगनी हो चुकी है। रात को कैसा था अब देखिए सुबह हो गई है तो इसकी क्वांटिटी आप डबल देख सकते हैं। मतलब ये बेटर बहुत परफेक्ट बना है और बहुत अच्छे से ये फूला हुआ है। और मैंने बिना किसी इनो और बिना किसी बेकिंग पाउडर के ये बेटर तैयार किया हुआ है। और नमक आप अभी नहीं डालेंगे, नमक कभी भी रात को डाल के नहीं रखते हैं, हमेशा मॉर्निंग में ही डालेंगे। और इसको अच्छे से चलाते हुए आप करीब पाँच मिनट तक अच्छे से बैटर को फेंटेंगे, जिससे वो बैटर एकदम अच्छे से पफी हो जाए, फूल जाए तो हमारा idli बहुत परफेक्ट बन के आता है। और इसका आप देखिए थिकनेस इतनी ही रहनी चाहिए, न बैटर ज़्यादा पतला, न ज़्यादा मोटा होना चाहिए। इसकी थिकनेस इतनी परफेक्ट है जो हमारी idli बनने के लिए चाहिए रहती है। तो अभी मैं आपको बता देती हूँ कि ये है idli का कंटेनर। तो इसमें मैंने एक ग्लास पानी लिया है और इसको 10 मिनट तक हम बॉयल होने देंगे। ये पानी जब तक उबलता रहेगा तब तक हम इसमें अब एकदम लास्ट मोमेंट में हम इसमें नमक डालेंगे और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसको पाँच मिनट तक ऐसे ही मिला के पाँच मिनट तक रख देंगे। फिर हम बैटर को भरना शुरू करेंगे idli के स्टैंड में। अभी हम तेल लगाएँगे इसमें। तेल या घी जो भी आप पसंद करते हो वो लगा लीजिए। इसमें सारे बर्तन में आप तेल लगा के, तेल लगाने से idli बहुत अच्छे से एकदम सॉफ्टली निकल के आती है बाहर, ज़्यादा हमें मशक्क़त करनी नहीं पड़ती है। तो आप ब्रश की सहायता से लगा सकते हैं। मैंने हाथ से ही लगाना बेटर समझा तो मैं उंगली से ही लगा रही हूँ। और सब बर्तन में मैं idli भर लूँगी। और idli आप बहुत भर भर के नहीं भरेंगे, थोड़ा थोड़ा जगह में भरेंगे क्योंकि idli थोड़ी सी फूलती है तो वो बाहर आ जाएगी। इसकी वजह से थोड़ा कम कम ही आप बैटर को भरेंगे स्टैंड में। और आप हर बार बैटर को चलाते रहेंगे तो वो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें बबल्स नहीं आने चाहिए बैटर में, तो हर बार हम चलाएँगे तो बहुत अच्छा रहता है भरने के टाइम। तो ये हमारा बैटर भर चुका है स्टैंड में। एक और बचा है, उसको भी भर के आपको दिखा देती हूँ। और ये पूरा डिटेलिंग में आपको दिखा रही हूँ। जो पहले बिगनर हैं वो भी बना सकते हैं, जो पहली बार अगर idli बना रहे हैं वो भी बहुत इजीली बना सकते हैं। ये मेरा पानी हो गया एकदम रेडी बनने के लिए, तो इसमें स्टैंड हम लगा देंगे। ये हमारा स्टैंड लग चुका है और ढक्कन को कर देंगे बंद, लेकिन ढक्कन को ऊपर से कुछ हेवी रख देंगे उसके ऊपर, नहीं तो उसका भाप जो है वो बाहर आ जाएगा, तो idli अच्छे से पकेगी नहीं। और नाइफ़ की सहायता से हम इसको चेक कर लेंगे। ऑलरेडी मैंने दो तीन बार इसको चेक किया हुआ है, तब तक वो पका नहीं था। और इसके चेक करने का तरीका है कि वो पक गया है कि नहीं, कि देखिए मेरे स्पून में वो आ रहा है थोड़ा सा बैटर, तो वो नहीं आए तब तक इसको पकाना है। मोस्टली आप 10 से पंद्रह, दस मिनट तो लगता ही है पकने को इसको।
ये देखिए एकदम परफेक्ट मेरी idli बन के रेडी हुई है। और आप इसको पाँच मिनट स्टैंड से निकालने के पाँच मिनट बाद ही आप इसको निकालना शुरू करिए, क्योंकि जब वो बैटर गर्म रहेगा स्टैंड में, आपकी idli गर्म रहेगी, तब वो अच्छे से निकलती नहीं है। तो पाँच मिनट के बाद ही आप इसको निकालना शुरू करिए। और ये देखिए कितने इजीली निकल रहा है सारा मेरा idli, बिल्कुल चिपक नहीं रहा है एक भी स्टैंड में। थोड़ा बहुत चिपकता है तो कोई बात नहीं है। Idli मेरी बहुत परफेक्ट बनी है, तो आपको मैं थोड़ा सा तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी पफी बनी है idli, बहुत परफेक्ट, इतना स्पंजी बनी है मेरी idli. तो आप भी इसको ज़रूर बनाइएगा। और मैंने इसको हरी धनिए की चटनी और टमाटर के साथ सर्व किया है और इसके साथ भी बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। टमाटर, हरा धनिया और हरी मिर्ची की ये चटनी है, ये भी idli के साथ बहुत अच्छी लगती है। मैंने नारियल की चटनी नहीं बनाई है, आप वो भी बना सकते हैं। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, ओम साई राम।